भिंडी नहीं, भिंडी नहीं भिंडा, इतनी बड़ी बड़ी भिंडी लग रही है जैसे गिरगिट होता है ना, उस साइज की भिंडी है। बहुत बड़ी भिंडी है, इसमें छोटी लग रही होगी। और ये भिंडी का पेड़। हेलो जी, हेलो, राम राम जी। और मैं हूं जय सिंह आहूजा और मेरे चैनल का नाम है Rider Jacks. और पार्ट फोर में हिमाचल व्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने दूसरे पार्ट में देखा होगा कि मैंने कुछ हिमाचल से रिलेटेड गार्डनिंग की आपको पिक्चर मतलब वीडियो दिखाई थी, और कल फिर मैंने आपको सीन साइड दिखाया था। तो आज मैं गार्डनिंग की कुछ चीज़ें रह गई थी वो यहीं की, तो दोबारा आपको दिखाता हूँ। तो आज मेरा चेहरा कम दिखेगा आपको, गार्डनिंग की चीज़ें ज़्यादा दिखाई देगी, तो बड़ा ध्यान से देखना और फोकस करना चीज़ों पे। और वातावरण बहुत अच्छा है, बहुत शानदार मौसम हो रखा है। सुबह सुबह यहाँ बारिश भी हुई है, तो हम तो सो रहे थे तो इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन बारिश की आवाज़ ज़रूर सुनी थी। लेकिन रात को लेट सोए थे और ठंड भी बहुत हो जाती है रात को, तो फिर सुबह सुबह उठने का मन नहीं किया। तो जैसे अभी उठे तो बहुत टाइम हो गया, तो सुबह ब्रेकफास्ट वगैरह करके फिर मैं कहा चलो अब मौसम भी इतना शानदार हो रखा है और खुशबू बड़ी प्यारी हो रखी है, मतलब जैसे ही बारिश आई है खुशबू भी बड़ी शानदार हो रही है। चलो फिर आप फालतू की बातें नहीं करते, अपने टॉपिक पे आते हैं और आपके आपको जो जो खेतों में है यहाँ पर जो जो चीज़ अपने आप उग जाती है, जैसे भी उग जाती है, तो क्या बोलते हैं अभी दिखाएंगे आपको। तो चलो आगे चलते हैं आप, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बार बार बोलता हूँ, और बेल आइकन को क्लिक कर देना और वीडियो को स्किप मत करना, कोशिश करना पूरी देखें, ठीक है। क्या कल, कल को क्या पता आप भी ब्लॉगर बनो, ब्लॉगर तभी बनोगे ना जब आप पूरी वीडियो देखोगे, पूरी वीडियो की टेक्निक देखोगे, तभी मज़ा आएगा हर चीज़ में। तो ठीक है, तो मेरी वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन को क्लिक भी कर देना। चलो फिर आप आगे की तरफ चलते हैं, आपको नई नई चीज़ें दिखाते हैं, ठीक है। सॉरी, नहीं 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 मतलब गार्डनिंग से रिलेटेड आदत पड़ गई है। ओके, आप ये देख रहे हो, ये छोटे छोटे फ्लावर हैं और ये भी बड़े होंगे, ये भी कच्चे हैं, मतलब छोटे छोटे हैं और इतने सुंदर लग रहे हैं ना, मैं आपको बता नहीं सकता, मतलब देखने में इतने अच्छे लग रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल वीडियो में भी बहुत अच्छा लग रहा है। देखो मैं लाइव देख रहा हूँ तो मुझे कितने अच्छे लग रहे हैं मतलब। और सामने देखिए वो ऊपर पहाड़ है, पीछे बहुत बारिश हो रही थी और ये देखो बड़े बड़े हो गए, कल तक इतने छोटे थे, तक रात में ही थोड़े थोड़े बड़े हो गए। और ये देखिए ऊपर पूरा पहाड़ है और पहाड़ के पीछे भी कुछ लोग रहते हैं, मतलब कोई गांव है, लेकिन मैं कभी गया नहीं, तो अगर टाइम मिलेगा तो ज़रूर जाऊंगा। और देखिए अब चारों तरफ देखिए बिल्कुल हरा भरा, मतलब ये देखिए चारों तरफ बिल्कुल हरा भरा है। और अभी आगे थोड़ा कीचड़ है, तो आज आगे जाने का प्रोग्राम था, लेकिन सुबह बारिश हुई थी तो आगे कीचड़ हुआ है। तो आज देखते हैं अगर थोड़ा मौसम खुलता है या थोड़ी धूप आती है तो फिर आगे जाने की चेष्टा करेंगे और आपको आगे दर्शन जरूर करवाएंगे। और ये देखिए ये छोटी छोटी क्यारी बनी हुई है यहाँ पर, इस क्यारी में खेती की जाती है। तो ये अभी बोया गया है सुबह ये सारा, और जितने भी पेड़ हैं ये सारे सब्जी ही बोई जाती है इसमें। अब मुझे तो इनका पता नहीं है क्या चीज़ है, आप ही बता सकते हैं, और कोई हमारे भाई देख रहे हो जो गार्डनिंग से वही बता सकते हैं किस किस चीज़ के पौधे लगे हुए हैं। ये देखिए, और वो देखिए ऊपर से देखो बादलों का। तो एक चीज़ और दिखाई दी है आपको, मैंने सेकंड पार्ट के अंदर बहुत बड़ा घिया दिखाया था <laughs> और अब ये देखो बहुत ही छोटा घिया, मतलब लौकी, इतना छोटी लौकी भी मैंने आज तक ज़िंदगी में देखी और इतना बड़ा भी नहीं देखा। ये देखो ये इससे बड़ा हो गया और यहाँ पर घी ऐसे लग रहे हैं थोक के भाव। ये देखो एक सामने लगा हुआ है, एक वो सामने लगा हुआ है, एक वो ऊपर चढ़ा हुआ है। ये देखो सबसे ज़्यादा खतरनाक घिया लगा ये वाला, क्या बात है, मज़ा आ गया। एक ये देखो, ये इससे मतलब ये तो बहुत ही बड़े साइज का है। और एक ये टेढ़ा मेढ़ा सा लगा हुआ है। बड़ा घिया मैंने आपको सबसे बड़ा घिया दिखाया था सेकंड पार्ट में, और ये सबसे छोटा घिया ये दिखाया आपको मैं फोर्थ पार्ट में। छोटा घिया तो आपने देख लिया है, तो अब देखते हैं और क्या नई नई चीज़ें मिलती हैं डिफरेंट, प्रकृति से निपट, प्रकृति की खूबसूरती में अलग अलग चीज़ें होती हैं। ये देखो कितनी शानदार लग रही है। रात को बारिश आई है ना, तो मिट्टी की खुशबू भी चेंज हो गई है और इन पत्तों पे खुशबू भी अलग अलग, मतलब बहुत डिफरेंट तरीके की बहुत अच्छी अच्छी खुशबू आ रही है। मतलब ऐसे किसी अच्छे परफ्यूम की खुशबू भी नहीं होती, इतनी अच्छी फील हो रही है ये। और देखो कितना प्यारा नज़ारा लग रहा है। मतलब ये नज़ारा ऐसा है कि आदमी पच्चीस तीस मिनट बैठा रहे, बस इसको निहारता रहे और चाय की चुस्कियाँ और पकौड़े खाता रहे। इतना प्यारा मौसम हो रखा है और इतनी प्यारी वाली फीलिंग हो रखी है, मज़ा आ गया है। मतलब अल्टीमेट यार, अल्टीमेट, बहुत ही शानदार व्यू, बहुत ही शानदार। मतलब इस व्यू को मैं बताने के लिए मेरा बयान नहीं है। बहुत ही सुंदर लग रहा है और बहुत ही हरा भरा, और सामने से ऊपर पहाड़ भी दिखाई दे रहे हैं और यहाँ से पूरी ग्रीनरी ग्रीनरी। तो चलो भाइयों आगे चलते हैं। अब छोटा सा घिया और मिला है, ये भी बेचारा पड़ा हुआ है यहाँ पर, इसका कोई वारिस नहीं है। मतलब सारे तो वारिस हम हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल कोई वारिस नहीं है। और ये देखिए केले के वृक्ष भी है यहाँ पर, बहुत ही शानदार, बहुत ही लंबा चौड़ा ऊंचा केला का वृक्ष। ओ हो हो क्या बात है। मतलब गाँव की ज़िंदगी का मज़ा ही अलग है, और प्लस हिमाचल के गाँव, वाह भाई वाह, सोने पे सुहागा हो जाता है। देखो, देख रहे हो ना ग्रीनरी, कितना मज़ा आ रहा है। तो ऐसे ऐसे आपको मैं बेसिक देसी सीन साइड दिखाऊंगा।
हैवी वाले सीन साइट आपने बहुत देख लिए, लेकिन देसी वाले सीन साइट देखना बहुत ज़रूरी है। हाय हाय क्या बात है, मज़ा आ गया। हर जगह मतलब कुछ ना कुछ यहाँ बोया अपने आप ही बो जाता है, कई बार सुनने में आया। देखो ये सारे पेड़ हैं, इसमें कहीं सेब का पेड़ भी लगा हुआ है, अभी ढूंढना पड़ेगा, मुझे पता नहीं है, अभी पता करके बताऊंगा आपको। अनार का पेड़ भी है ना, ये देखिए, ये देखिए, शानदार, बहुत ही शानदार, अद्भुत। प्लीज़ ऐसी ऐसी चीज़ें आप रेगुलर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा प्लीज़। बहुत बहुत मेहरबानी होगी आपकी। और मेरी वीडियो को लाइक कर देना, और पसंद नहीं आए तो डिसलाइक कर देना, और कमेंट ज़रूर करना अगर आपको अच्छी लगे तो, बुरी लगे तो भी। इससे क्या होता है, थोड़ा हौसला बढ़ता है और मन करता है कि अच्छी सही चीज़ें आपको दिखाई जाए। लो भैया, ये आ गया आपके बैंगन। बैंगन देखो, लंबे लंबे बैंगन है। और ये देखो कितना बड़ा बैंगन है। ये बैंगन है कि बैंगन है मुझे भी नहीं पता। देख रहे हो बैंगन कितना बड़ा है। मैंने तो भैया इतना बड़ा बैंगन आज तक नहीं देखा, मतलब कम से कम भी ये एक फुट बड़ा बैंगन है। अद्भुत भाई, ये बैंगन का पेड़ है। अभी फ़िलहाल इसमें से बैंगन कल कल बहुत सारे तोड़ लिए थे, तो अभी थोड़े बहुत ही रह गए हैं। ठीक है, ये बड़ा बैंगन आप दोबारा देख लो, कभी बाद में बोलो आप दिखाओ ना। ये देखो, ये बहुत ही बड़ा बैंगन है, एक फुट का बैंगन है कम से कम एक फुट का। और टमाटर भी देखो, अभी अभी तो कच्चे हैं, और मतलब हर जगह कुछ ना कुछ बोया हुआ है। देखो टमाटर कितने प्यारे लग रहे हैं, अभी हरे हरे हैं टमाटर और देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। अभी ये पक जाएंगे तो फिर लाल हो जाएंगे। तो यहाँ पर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ घर के पास मिल जाएगा। उगाओ और जब जी जब भी ज़रूरत हो वो चीज़ तोड़ो और अपनी सब्जी बनाओ। कहाँ है भिंडी?
ये भिंडी का पेड़, भिंडी लगी।
<clears throat> ये लो जी भिंडी का पेड़ आ गया, लो। ओ तेरी। दोस्तों आपने भिंडी तो बहुत देखी होगी, तो मैं आपको ये भिंडी दिखाता हूँ। ये बहुत बड़ी भिंडी है, देखो ये भिंडी देख रहे हो, इस भिंडी का साइज सात इंच कम से कम है, I think उससे बड़ा ही होगा। और दो ही भिंडी लगी हुई है पूरे पेड़ पे, एक भिंडी सड़ गई है और एक भिंडी है। दूर से ऐसा लग रहा है कोई गिरगिट चिपका पड़ा है। एक बार तो मैं डर गया था, लेकिन बाद में देखा तो ये भिंडी थी, बहुत ही मोटे साइज की और बहुत ही हैवी साइज की, मतलब पहाड़ी भिंडी पहाड़ जैसी। <laughs> मतलब हर चीज़ निराली है यहाँ की। देखना आप, देखो सिर्फ दो ही भिंडी है, एक ये भिंडी और एक ही भिंडी, और मज़ा आ जाएगा, मतलब मज़ा आ रहा है देखने के अंदर। और हाथ में देखो ऐसा लग रहा है मतलब अजीब सा, मतलब भिंडी वाली फील नहीं आ रही, बहुत टाइट है। तो ठीक है, चलो अब देखते हैं। भाई मैंने भाई बहुत सारी चीज़ें आपको पहले दिखाई हैं इस वीडियो में, और कुछ अलग अलग चीज़ें होंगी मैं दिखाऊंगा। अरे एक यहाँ पर एक पाँच सौ साल पुराना मंदिर है आगे जाके, तो वैसे वो बहुत पुरानी मंदिर है और भोले भोलेनाथ जी का ही मंदिर है वो, क्योंकि तो आज थोड़ा मौसम, सुबह बारिश हुई थी तो आगे थोड़ा कीचड़ है, तो थोड़ी अगर धूप निकलती है तो फिर कोशिश करेंगे कि मंदिर जाया जाए और आपको व्लॉग दिखाया जाए, नहीं तो नेक्स्ट पार्ट में तो व्लॉग जरूर आएगा मंदिर का, जैसे जैसे टाइम मिलेगा, जैसे जैसे मौसम आपको पता है हिमाचल का मौसम बदलता रहता है। चलो फिर अभी के लिए इस पार्ट को हम समाप्त करते हैं और बहुत जल्दी मिलते हैं पार्ट फाइव में। और बार बार कह रहा हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना और बेल आइकन को क्लिक कर देना। और मेरी फेसबुक आईडी है जय सिंह आहूजा, आप इंस्टा सॉरी फेसबुक पे जाके सर्च करोगे तो सीधा आ जाएगा। और फेसबुक पे मेरे ग्रुप का ग्रुप भी बना हुआ है, उसका नाम Rider Jacks के नाम से है। और मेरा फेसबुक पेज भी है, वो भी जय सिंह आहूजा के नाम से है। मेरी इंस्टाग्राम आईडी होगी आ, क्या नाम है आपकी, इंस्टाग्राम आईडी है मेरी rider slash Jacks sixteen सोलह, राइडर स्लैश जैक्स सिक्सटीन सोलह, तो आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हो। तो चलो आपको मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट पार्ट, मतलब फाइव पार्ट में, ठीक है। बहुत जल्दी मिलेंगे हसीन वादियों के साथ। ऐसे ही बने रहेगा मेरे साथ। मैं आपका जय सिंह आहूजा, Rider Jacks का ऑनर और आपका चहीता, और ऐसे ही प्यार देते रहना और ऐसे ही बने रहना और हसीन वादियों का मज़े लेते रहना। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट फाइव में। बाय।